Crdroid का अपडेट आते ही आप लोग डिमांड कर रहे थे भाई Poco F5 के लिए Review लेके आओ। तो अभी फिलहाल मैं इसे यूज कर रहा हूँ और सारी चीज़ें चेक कर लिया हूँ और मैं यहाँ पे यही कहना चाहूँगा you gonna love it, क्योंकि यहाँ पे जो आपको एनिमेशन और स्मूथनेस वगैरह देखने को मिलता है ना यार, रियली में इम्प्रेसिव है और ये काफ़ी ज़्यादा आपको अट्रैक्ट करने वाला है। और आज की इस वीडियो में आपको यही बताऊँ कि जो नया अपडेट आया है इसमें आपको क्या कुछ देखने को मिल जाता है, ताकि आप ये डिसाइड कर पाओ डालना कैसे है और डालना कैसे है, इससे रिलेटेड प्रॉपर गाइड वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं और अच्छा लगता है तो लाइक कर देना और आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ शेयर करना, क्योंकि आपका एक शेयर और लाइक हमें काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता है। यहाँ पे आप देख सकते हो थीम्ड आइकन मैंने अप्लाई कर रखा है, जिसकी वजह से सारे एप्लीकेशन पूरा का पूरा एक फॉर्मेट में नज़र आते हैं और देखने में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे ब्यूटीफुल लगता है। और स्मूथनेस भी रियली में इस बार काफ़ी ज़्यादा कूल है और काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव में कहूँ कि है पहले से। यहाँ पे आपको लॉन्चर की सेटिंग में देखने को मिलती है, जिसमें कोई चेंज नहीं है, सब कुछ पहले वाला ही है। जहाँ पे आप कई सारी चीज़ें बदल सकते हो अपने नीड के यूज के हिसाब से, जैसा कि मैंने यहाँ पे चेंज कर रखा है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो और देखने में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे अच्छा भी लग रहा है। बाकी यहाँ पे आप देखोगे कि एक टॉर्च के अंदर परसेंटेज ऐड कर दिया गया है, जिससे आप ब्राइटनेस को लो एंड हाई कर सकते हो कुछ इस तरीके से अपने फ्लैश लाइट वाले को, जो कि काफ़ी सही है और ये अभी फिलहाल सभी में आने लग गया है धीरे धीरे, जो कि अच्छी बात है। मोड्स का ऑप्शन पिछले वाले अपडेट में ही ऐड हो चुका था, जो कि देखने में काफ़ी सही लगता है और काफ़ी यूजफुल है। यहाँ पे पर्सनली बेड टाइम तो मेरे काम आता है, बाकी आप देखना कि आपके क्या क्या काम आता है, जहाँ पे आप कई सारी सेटिंग है जो यहाँ पे सेट करके अपना काम करवा सकते हो, जो कि आपको पसंद आएगा। हर की तरह यहाँ पे डिफरेंट डायलर मिलता है, जो कि कॉल रिकॉर्डिंग का बेनिफिट आपको प्रोवाइड कर देता है। साथ साथ फुल स्क्रीन डिस्प्ले फोटो भी आप ऐड कर सकते हो, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं आता। कैमरे से रिलेटेड भी कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे हाइपर वाला डिफॉल्ट कैमरा मिल जाता है, तो कैमरा का प्रॉब्लम जो है वो खत्म आपको यहाँ पे समझो कि हो जाता है। ऑडियो इफेक्ट्स यहाँ पे दिया गया है, डॉल्बी होता तो बेटर होता, बट डोंट वरी, यहाँ पे आपको ऑडियो क्वालिटी भी काफ़ी सही मिलेगी और मैं आपको यहाँ पे ऑडियो का सैंपल भी जो देने वाला हूँ। आते हैं अबाउट सेशन पे, तो आपको देखने को मिलता है Poco F5, जहां पे आप देखोगे ये जो हमारा Crdroid है वो है 11.4 का लेटेस्ट अपडेट। इसका एक और अपडेट आया था जिसका मैंने वीडियो दे रखा है किसी डिवाइस के लिए, याद नहीं है कौन सा मॉडल था, आप देख लेना। बाकी यहाँ पे एंड्रॉयड 15 आपको देखने को मिलता है, 5 अप्रैल का सिक्योरिटी पैच है, 1 मार्च का वेंडर है। यहाँ पे कर्नल आप देख सकते हो बिल्ड है 22 का और ये रहा बिल्ड नंबर। बाकी यहाँ पे बॉटम पे आपको जो देखने को मिलता है डीप स्लीप और बाकी अदर ऑप्शंस वगैरह, सारे सेटिंग यहाँ पे काफ़ी हद तक सिमिलर ही रहते हैं, जिसमें ज़्यादा कुछ चेंज नहीं है, छोटे मोटे चेंज हुए हैं, क्योंकि ये समझ लो कि एक तरीके से सिक्योरिटी अपडेट वाला अपडेट है जिसमें छोटे मोटे चेंज आपको नजर आते हैं। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है ऑटो कंफर्म, स्क्रैम्बल और इनहेंस पिन प्राइवेसी वगैरह। यहाँ पे प्राइवेट स्पेस मिल जाता है। बाकी यहाँ पे आपको क्लिपबोर्ड ऑटो क्लियर का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। साथ साथ यहाँ पे डिवाइस इनक्रिप्टेड आपको देखने को मिलता है। सिस्टम के अंदर आपको देखने को मिल जाते हैं नेविगेशन मोड, जेस्चर्स के वही कॉमन से बेसिक से सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। बाकी यहाँ पे सिस्टम डायग्नोसिस और गेम बार दिया गया है, जहाँ पे आप सारी चीज़ अपने हिसाब से सेट कर सकते हो और गेमिंग के टाइम में आपकी हेल्प करेगा अगर आप इसका बेनिफिट लेते हो तो, जो कि आपके लिए अच्छा होने वाला है। बैटरी के अंदर आपको यहाँ पे मिल जाता है ये प्रोफाइल, जो कि रियली में काम करता है, जैसे कि आप देख सकते हो मैंने सेट कर रखा है परफॉर्मेंस के ऊपर, और क्या डिफरेंट आता है वो आपको यहाँ पे दिखेगा।
साथ साथ विजेट्स वगैरह है और बाकी अदर कॉमन से ऑप्शन जैसे कि चार्जिंग कंट्रोल और यूजेज वगैरह आपको मिलते हैं। ऐप्स के अंदर आपको मिल जाता है वही आपको जो क्लोन का फीचर्स है, ऐप्स लॉक वगैरह का फीचर्स है और क्लाउड वगैरह का, जो कि बेसिक है। यहाँ पे आपको मिल जाता है वही Wallpaper चेंज वगैरह का। अगर हम आते हैं चेंज Wallpaper पे तो सिंपल से ही ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखाई देते हैं। मोर लॉक स्क्रीन के अंदर काफ़ी कुछ चीज़ें ऐड करी गई है जो कि आपने मैक्सिमम जगहों पे देख रखा है इन सभी सेटिंग्स को, तो वही सिंपल से ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिलते हैं। साथ साथ यहाँ पे ग्रीड, आइकन, फॉन्ट्स और सेव भी आपको जो मिल जाएगा। अनदर डिस्प्ले के अंदर ऑटो ब्राइटनेस सही तरीके से काम करता है। डार्क मोड में आपको प्योर ब्लैक का ऑप्शन मिल जाता है जो कि वर्किंग है। बाकी बॉटम पे आपको यहाँ पे high touch polling rate, display saturation का ऑप्शन आपको मिल जाता है। एच बी एम दिया गया जिसका नया लुक अब आ चुका है, पहले थोड़ा डिफरेंट तरीके से दिखता था, अब थोड़ा डिफरेंट हो चुका है। बाकी यहाँ पे आप बैक के देखोगे तो आपको देखने को मिल जाता है नोटिफिकेशन, जहाँ पे कूल डाउन का ऑप्शन यहाँ पे भी ऐड है जो कि आज के टाइम पे कॉमन हो चुका है, सभी रूम में आ रहा है और इसे मैंने एक्सप्लेन भी किया है कैसे ये काम करने वाला है। Crdroid में ओवरऑल सारे Customization वही मिल जाते हैं जो कि थे, बट एक दो चीज़ें नई है जो कि मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। बाकी यहाँ पे battery, header image, brightness, slider, Q S वगैरह के ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। डेटा यूजेज का ऑप्शन आपको मिल जाता है, कैरियर नेम है, फॉन्ट्स है, वेदर है, ऑथेंटिकेशन के ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, पावर मेनू लॉक स्क्रीन पे एक्सेस करना या नहीं। साथ साथ यहाँ पे आपको जो रोटेशंस के ऑप्शन मिलते हैं, एनिमेशन का ऑप्शन है, यहाँ पे नेविगेशन बार वगैरह है, ये सारे फॉन्ट्स आइकन वगैरह चेंज करने के ऑप्शन आपको मिलते हैं। नोटिफिकेशन शो, क्लिप बोर्ड ओवरले है, नॉइजी का ऑप्शन आपको मिल जाता है, हैंड्स अप मिल जाता है, कॉलिंग का फ्लैश लाइट ऑप्शन मिलता है। वॉल्यूम के अंदर एक नया ऐड हो चुका है जो कि वॉल्यूम पैनल हैप्टिक है, यानी यहाँ पे पहले आपको हैप्टिक ऑप्शन नहीं मिलता था, कंट्रोल का सिंपल सा था, लेकिन अब यहाँ पे ऑप्शन मिलता है जहाँ से आप चाहो तो हैप्टिक को ऑन कर सकते हो या सिंपल यहाँ पे ऑफ कर सकते हो और ये प्रॉपर हमारा जो काम करता है, तो इससे रिलेटेड आपको दिक्कत नहीं आती, बिल्कुल ही सही तरीके से काम कर जाता है। बाकी गेम स्पेस है और ये सारी सेटिंग ऑन कर लेना, क्योंकि ये अगर ऑफ रहते हैं तो आपको सब कुछ नॉर्मल बेसिक रहेगा, लेकिन जैसे ही ऑन करते हो आपको एक्स्ट्रा सेटिंग काम करने लग जाएगी, जो कि फोटो स्टोरेज के लिए है, गेमिंग के लिए है, नेटफ्लिक्स वगैरह के लिए, ऐप को डाउनग्रेड करने का है। और बाकी यहाँ पे फिंगरप्रिंट ट्रिपल से आप क्या रखना चाहते हो वो सेट कर सकते हो। तो यही सारे बेसिक से एडवांस Customization वाले सेटिंग आपको मिल जाते हैं जो कि एवरी टाइम सिमिलर रहता है और काफ़ी ह्यूज सेटिंग भी हमें जो प्रोवाइड करता है, जो कि आपको यहाँ पे पसंद आएगा। अब रही बात यहाँ पे परफॉर्मेंस क्या निकल के आता है इस रोम का, उसके ऊपर एक नज़र हम डाल लेते हैं। जैसे कि डिवाइस अगर सर्टिफिकेशन की बात करें तो फिलहाल मेरा नेट ऑफ है, तो मैंने इसे चेक करके स्क्रीनशॉट रख रखा है जो कि मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो बाय डिफॉल्ट आपको यहाँ पे इतने एप्लीकेशन मिलेंगे और इस रोम के साथ आपको जो जी एप्स नहीं मिलता हर की तरह, तो निक ऐप्स आपको डालना पड़ेगा, जो कि इसके ऑफिशियल साइट पे ही डाउनलोड लिंक के साथ मेंशन किया रहता है, नीचे की ओर ध्यान दोगे तो आपको दिख जाएगा। बी सी आर भी दे दिया गया है, तो यहाँ पे डिफॉल्ट डायलर ही काफ़ी है, तो इसकी जरूरत नहीं पड़ती। डिफॉल्ट डायलर में कॉल रिकॉर्डिंग होने के बावजूद भी बी सी आर दिया गया है, तो कोई एक ही यूज करना, दो तीन एक साथ एक्टिवेट मत करना, अदरवाइज दिक्कत आ जाएगी।
बैटरी ड्रॉप की बात करें तो 69 के बाद मॉर्निंग में आता है 65, जहाँ पे आप देखोगे कि एट आवर्स फिफ्टी टू मिनट में जो 4 परसेंट का बैटरी ड्रॉप है ये थोड़ा सा मुझे दिक्कत लगा। कम से कम इसे दो परसेंट या तीन परसेंट होना चाहिए था, बट फोर परसेंट है। फ़ोन काफ़ी पुराना तो नहीं है, फिर भी हो उतना ज़्यादा नहीं है लेकिन है, तो उसके हिसाब से मैं कहूँ फोर परसेंट ठीक है, बट कम रहता तो ज़्यादा अच्छा होता। अनदर यहाँ पे है नॉर्मल सीपीयू टोटल टेस्टिंग जो कि चार लाख तीन हज़ार मैक्स और मिनिमम यहाँ पे तीन लाख अट्ठाईस हज़ार है, एटी फाइव का परसेंटेज है, जो कि मैं कहूँगा काफ़ी अच्छा खासा है। इतने गर्मी होने के बावजूद भी अच्छा रिजल्ट दे रहा है तो सही है, आपको दिक्कत नहीं आएगी। अंटूटू स्कोर नॉर्मल पे थोड़ा सा डाउन था, लेकिन जब मैं इसे दोबारा चेक करता हूँ प्रोफाइल ऑन करने के बाद तो यहाँ पे अपने सही रिजल्ट पे पहुँच जाता है, जो कि मैं कहूँगा कि काफ़ी परफेक्ट है। अनदर यहाँ पे आप देख पाओगे क्या, तो वो है हमारा यहाँ पे प्ले स्टोर के अंदर थोड़े बहुत चेंजेस। जैसे कि आप डाउनलोड करोगे तो डाउनलोडिंग का आइकन आपको टॉप पे देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करते ही आपको इस तरीके से नीचे शो होगा कि क्या आप डाउनलोड कर रहे हो। जैसे कि मैं कुछ एक चीज़ डाउनलोड करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। फॉर एग्जाम्पल हम ले लेते हैं कोई फाइल जो कि थोड़ा बड़ा हो। जैसे कि मैं अगर इसे डाउनलोड करता हूँ तो देखो यहाँ पे एक डाउनलोड का साइन बन चुका है। इस पर मैं जैसे क्लिक करूँगा ये नीचे की ओर शो करेगा डाउनलोडिंग वगैरह। तो ये छोटा सा चेंज अब हमें प्ले स्टोर के अंदर देखने को मिला है, जो कि यहाँ पे मुझे नोटिस हुआ, बाकी तो रूम में नोटिस नहीं हुआ, तो सोचा कि क्यों ना आपको बता दिया जाए। वापस यहाँ पे देख सकते हो गीकबेंच काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है, टॉप नॉच आपको देखने को मिलता है, जो कि अच्छी बात है। बाकी गेमिंग आपका नॉर्मल रहता है नाइन्टी एफ अनलॉक, लेकिन जैसे सेटिंग से ऑन कर देते हो तो आपको यहाँ पे वन ट्वेंटी यानी जो अल्ट्रा एक्सट्रीम है ना वो सेटिंग आपका जो अनलॉक हो जाता है। और सेम आपका है जो फोटो स्टोरेज के साथ भी यहाँ पे जो आपको देखने को मिलता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। और कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर्स तो मैंने आपको शो कर ही दिया है। बाकी डिवाइस वगैरह आपका सर्टिफाइड रहता है तो दिक्कत नहीं आने वाली, बैंकिंग ऐप वगैरह आप यूज कर पाओगे। चार्जिंग जो स्पीड है वो भी आपको सही मिलता है, जो कि ट्वेंटी मिनट में फोर्टी टू परसेंट चला जाता है, अच्छी बात है। और साथ साथ यहाँ पे बूट लोडर अनलॉक शो करता है, तो इसका कोई असूस वगैरह ऐड नहीं है और ऐसा बहुत कम ही रोम में देखने को हमें मिलता है। तो रोम तो मुझे यार रियली में काफ़ी ज़्यादा कूल लगा है, सुपर्ब लगा है और मेरे तरफ से रिकमेंडेड भी है। रही बात इसे डालना कैसे, तो इसके दो तरीके हैं डालने के। पहला आप साइड लोड कर सकते हो, चाहे आपके पास पीसी है तो पीसी से कर लो, फ़ोन से करना है तो फ़ोन से कर लो, मैंने साइड लोड का वीडियो दे रखा है। या फिर आप अपने फ़ोन के अंदर सीधा ऑरेंज फॉक्स का रिकवरी डालो लेटेस्ट वाला, और उसकी हेल्प से आप इस रोम को फ्लैश कर लो और निक गैप्स को फ्लैश कर लो और फॉर्मेट एंड रिबूट कर लो। काफ़ी इजी तरीका है फ्लैश करने का, कोई खास लंबा चौड़ा नहीं करने की जरूरत है। आपका पास पीसी है तो भी काम बनेगा, नहीं पीसी है तो भी काम बन जाएगा, डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप कौन सा मेथड फॉलो करना चाहते हो। मैंने सारे वीडियोस दे रखे हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye.